वो तो एक परवाज़ है, पुरज़ोर एक आवाज़ है, खामोशियों की है ज़ुबां, चल दे तू चल दे कारवां, वो है जहाँ वो है जहाँ, लगती है जैसे आसमां, वो है यही वो रोशनी। Tejasvini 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 Tejasvini.
नमस्कार, Tejasvini में आप सभी का स्वागत है। लोक अंचलों की खुशबू, माटी की गंध, हंसी, ठिठोली, खेल, खिलौने, प्यार, मनुहार, प्रेम, ये सब कुछ होता है लोकगीतों में। और लोकगीतों की इस परंपरा को जो आगे बढ़ा रही हैं, खासतौर से उत्तर प्रदेश के लोकगीतों की परंपरा को, हमारी आज की Tejasvini जानी मानी लोक गायिका Malini Awasthi.
अम्मा मेरे बाबा को भेजो री के सावन आया, के सावन आया, के सावन आया, अम्मा मेरे बाबा को।
ये महज एक गीत ही नहीं, इसमें संजोई है उत्तर भारत की समृद्ध विरासत, परंपरा, संस्कृति और लोक, जो इस बेहतरीन आवाज के जरिए आज भी यहाँ के गांवों, शहरों और कस्बों में महफूज है और मौजूदा दौर में जिसका काफी हद तक श्रेय जाता है Malini Awasthi को, जिनकी महज अवधी नहीं, भोजपुरी और बुंदेलखंडी लोकगीतों में बराबर की महारत है। कजरी, ठुमरी, नकटा, सोहर कुछ ऐसी पारंपरिक शैलियां हैं जिनमें मालिनी का कोई सानी नहीं। लखनऊ के भातखंडे संगीत महाविद्यालय से संगीत में स्नातक मालिनी ने मशहूर गायिका विदुषी गिरिजा देवी जी से बनारस घराने की शिक्षा दीक्षा ली। मालिनी ने लोक गायकी की शैली में कई प्रयोग किए और महिला विमर्श को केंद्र में रखकर इसे एक नया स्वरूप भी दिया। भारत में ही नहीं, विदेशों में भी अपनी गायकी की धूम मचाने वाली और इस वर्ष पद्मश्री सम्मान से सम्मानित Malini Awasthi हैं हमारी आज की Tejasvini. तो आइए मुलाकात करते हैं लोकगीतों का एक जाना पहचाना नाम Malini Awasthi जिनका नाम है। बहुत बहुत स्वागत है मालिनी जी।
धन्यवाद।
उत्तर प्रदेश के लोकगीतों की जब भी बात होगी Malini Awasthi की बात जरूर होगी, और जब ये बात होगी तो क्यों ना फिर बात एक गीत से ही हो जाए।
ओहो, शुरुआत में ठीक है, मेरे ख्याल में सावन का महीना भी चल रहा है तो वक्त का तकाजा भी है, तो मैं स्वागत में मुझे लगता है मैं जानी पहचानी मिर्जापुरी कजरी सुना रही हूँ।
<laughs> जी हम्म। हम्म।
<clears throat> पिया मेहंदी मांगा द मोती झील से, जाय के साइकिल पे ना। पिया मेहंदी मांगा द मोती झील से, जाय के साइकिल पे ना। पिया मेहंदी हो बलम मेहंदी हो राजा मेहंदी मांगा द मोती झील से, जाय के साइकिल पे ना। पिया मेहंदी मांगा द छोटी ननदी से पिसा द, हम लगा लईबे कांटा और कील से, जाई के साइकिल पे ना।
आहा। अरे वाह! <laughs> क्या बात है! ये साइकिल का आपका जो अंदाज है वाकई गजब है।
हम्म।
मालिनी जी, ये बताइए कि ये जो लोक धुन और लोक गीतों में सजे धजे ये इतना खूबसूरत गीत, कहाँ से आपको लगा कि मैं लोकगीत गाऊं, इस तरफ जाऊं, उसी तरह की पढ़ाई भी करूं?
हम्म।
कहाँ से आपको ये आइडिया आया?
ये मुझे लगता है बहुत लंबी यात्रा में बहुत सारे अनुभवों, बहुत सारी अनुभूतियों का निचोड़ है मेरा आज यहाँ आप सबके सामने उपस्थित होना।
हम्म। हाँ।
अ, ये गलत होगा कि मैं बोलूँ कि मैं शुरू से ही लोकगीत ही गाना चाहती थी, लेकिन ये सच बात है कि पूरी जो मेरी शिक्षा दीक्षा जो हुई उस सब के बीच कहीं ना कहीं अब मैं पीछे पलट के देखती हूँ तो आग्रह कहीं ना कहीं पारंपरिक गीतों का रहा।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक तो ये कहें कि मेरा जो पालन पोषण हुआ वो पूर्वांचल में हुआ, बचपन मिर्ज़ापुर में बीता और संगीत की जो गंभीर शिक्षा ग्रहण शुरू की वो गोरखपुर में।
हम्म। हम्म।
तो वैसे ही वो बड़ी दोनों ही जगह आंचलिक खुशबू लिए संगीत की बड़ी सुंदर परंपरा है गोरखपुर में भी और मिर्ज़ापुर में भी।
हाँ।
तो कुछ भी गाएं, मुझे हमेशा लगे कि जो बड़ा ख्याल छोटा ख्याल की बंदिश है उसमें भक्ति पद है या श्रृंगार के पद हैं, लेकिन सब लोक भाषा में है, ब्रज में है या अवधि में है।
हाँ। हम्म। हम्म।
बड़ा ख्याल गा रहे हैं, छोटा ख्याल गा रहे हैं, कौन करत तोरी बिनती पियरवा।
हम्म। हाँ।
ठुमरी जब मैंने गोरखपुर में उस्ताद राहत अली खान साहब से सीखनी शुरू की तब भी लगे कि सब दादरा चले जई हो बेदर्दा मैं रोए मरी हूँ, हरी हरी चूड़ियाँ गोरी गोरी बहियाँ लई के सलबट्टा पे मैं तोड़ डरी हूँ।
हम्म। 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 हाँ।
तो आ, मेरे ख्याल में चौदह तेरह बरस की उम्र में जब मैं दादरा ये ठुमरी सुनती थी और सीख रही थी तो उस समय ये लगता था कि ये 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 सिर्फ गायकी, हाँ ये लगता था कि ये गायकी को जो इतना मीठा बना रही है ये उसकी बोली है, ये उसके पीछे जो साहित्य है उसका उसकी जान है।
हाँ। अच्छा। एक रिश्ता बन रहा है। हम्म। हम्म। हम्म।
और ये तो वो खड़ी बोली है नहीं जो हम स्कूल में पढ़ रहे हैं और या बोलते हैं घर में।
बोलते हैं। हाँ।
और मैं मूलतः अवध, अवध की रहने वाली हूँ, लेकिन असर मेरे पर पूर्वांचल का भोजपुरी का पड़ा, वही नैकट्य में आसपास उसी में बात होती थी, बोली जाती थी।
हम्म। हाँ।
तो एक शुरू से सब कुछ गाऊं तो एक लोकगीत ज़रूर मैं गाती थी।
तो मन में कहीं एक रिश्ता जो है वो पैदा हो गया। लेकिन मान लीजिए आपके आपके घर में तो सब लोग ज़्यादातर डॉक्टर्स रहे हैं, तो
हाँ, मजबूत रिश्ता। जी।
तो आप जब ये गाने की तरफ मुड़ रही थी तो घर में क्या लोग कह रहे थे कि मतलब ये लड़की क्या करेगी या क्या क्या बनेगी?
हम्म। नहीं, मेरे डॉ-, मेरे डॉक्टर पिता की ही वजह से मैंने गाना सीखा। ये बड़ी एक अजीब सी बात है नीलम, मैं बता नहीं सकती कि क्या मेरे पास इसका कोई तर्क नहीं, लेकिन मेरी माँ और मेरे पिताजी बिल्कुल नहीं गा सकते।
क्या बात है। हम्म। हाँ।
कभी मैंने ज़िंदगी में एक साध रह गई कि माँ से मैं कुछ सुन सकूं, एक नकटा या झूमर सोहर कभी नहीं।
अच्छा। हाँ, हाँ। हम्म।
आ, लेकिन उनके मन में एक आस थी कि सिखाएं, और या बचपन से मैं, क्योंकि मेरे बारे में जो पुरानी यादें हैं सबको पता है कि पाँच साल की थी तभी से गाती थी, छः साल से मैंने सीखना भी शुरू कर दिया।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो ये लेकिन बहुत बड़ी बात थी कि एक पारंपरिक ब्राह्मण परिवार से होने के बावजूद, सर्विस बैकग्राउंड, जहाँ पर दूर दूर तक घर में मायके ससुराल कोई गाता नहीं था, ना मम्मी की तरफ।
हम्म। तो फिर कहाँ से, कैसे?
पूर्व, पूर्व जन्म की यात्रा लगती है मुझे तो।
<laughs>
और ऐसे परिवार में जन्म लिया जहाँ पर उन्होंने बढ़ाया, फिर ऐसी जगह ब्याही गई जहाँ बढ़ा।
जाहिर है मेरे ख्याल से जहाँ पे रही होंगी वो भी हॉस्पिटल्स के आसपास का ही इलाका रहा होगा, है ना?
कैंपस के, हाँ ठीक कह रही हैं, अस्पताल के कैंपस के बीच में रहते थे।
हाँ। हाँ।
उसको वो दूसरी तरह का मेरे को एक कह ले लाभ मिला या मैं जुड़ी।
हम्म।
जो डॉक्टर्स के परिवार होते हैं वहाँ पर चिकित्सक का मरीजों का जो रिश्ता है वो बड़ा जुड़ाव का है, आत्मीयता का है।
हम्म।
और लोक की तो पहली शर्त है जुड़ाव और आत्मीयता।
हम्म। हाँ।
पिताजी गांव में जाते थे, मरीज अक्सर इमरजेंसी आई देखने, रात के एक बजे फ़ोन आया जग रहे हैं, तो वो सब भोजपुरी में बतियाते थे, बिटिया डॉक्टर साहब बानी का घरे तनी बतिया द, बहुत पेट हमारा, हमारा हमार पेट बहुत पिराला।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो वो जो एक टीस है, बात की मिठास है, जुड़ाव है, वो सब कैसे होता गया जो कि अब इस रूप में परिणति दिखती है, वो संगीत की शिक्षा, वो बचपन का जुड़ाव।
हम्म। हम्म। जी। मैंने पढ़ा कि आपके घर में जो आपकी ताई जी थी उन वो भी बड़ा गाती थी, तो उनसे भी बड़ा आपने सीखा।
हाँ बहुत, आहा हा हा।
हाँ
ताई जी हमारी दोनों जो थी, अवधि सारी तो गजब के, मतलब दोनों कमाल की ढोलक बजाती थी।
हाँ। अच्छा।
और सारे पारंपरिक गीत, सोहर, बन्ना, नकटे तो ऐसे कमाल कमाल के।
क्या गाती थी वो? जैसे? जैसे?
और हमारे मतलब बड़ी थी पिताजी हमारे छोटे मतलब देवर हुए, तो शादी ब्याह हो तो वो समझिए पचपन साठ साल की उम्र में, ये उम्र थोड़ा वजन भी ज़्यादा, और वो खड़ी हो जाएं और ऐसे घूंघट अपना सीधे पल्ले से काट कर ऐसे करके नाच करके हमारे जब पिताजी को यानी अपने देवर को दिखा करके, हाँ कि मन भर गया राजा के बोलों से, जी भर गया राजा के बोलों से, सुन देवरा हो अरे टूटी सुराही ले चलो, क्या काम है राजा के जामों का, मन भर गया राजा के बोलों से।
अच्छा। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। छेड़छाड़। <laughs> हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
लखनऊ के जो पुराने नकटे थे जो शादी ब्याह में गाए जाते थे, तो वो अब ज़रूर आपने सवाल पूछा है तो मैं याद करती हूँ तो मुझे लगता है कि कुछ तो अलग था, क्योंकि मेरी बड़ी बहन भी गाती थी, हम लोग साथ ही सीखे।
अच्छा।
हमारी ताई जी जो गाती थी उनकी दोनों बेटियां हमसे बड़ी थीं, लेकिन साथ बैठ के वो लोग कभी भी नहीं अपनी माँ के संग, मतलब या ताई जी के संग।
अच्छा। हम्म। हम्म। हाँ।
मैं उस उम्र में भी डायरी में नोट करती थी कि वो क्या गा रही हैं, और मेरी माँ भी पीछे पड़ती थी कि देखो बैठो साथ में, वो सब भाग जाएं, दो मिनट तो डांट पीट के मारे बैठ जाए, फिर उसके बाद भाग जाएं।
हाँ। अच्छा। हम्म। हम्म।
लेकिन मैं बैठती थी, कई बार उन शब्दों का उच्चारण उनका ऐसा था कि वो समझ नहीं आते थे, तो लिखने में फिर डर लगता था गाने में कि वो क्या बोल रहे हैं, क्योंकि आप जानती हैं सारे गाने तो वाचिक परंपरा से आए हैं, तो कुछ का शब्द का वो जब जैसे खास तौर पे विदाई गीत है, तो शादी के विदाई गीत में वो लोक संगीत की ऐसी प्राण प्रणव शक्ति है कि वो वो गाना नहीं, वो रूंधना होता है, वो रूंध के शब्द निकलते हैं, सिसकी बंध जाती है।
हम्म। बिल्कुल। हाँ। हम्म। सही में। हम्म।
तो मैं कितनी बार सुनती तो मैंने कहा कि ओहो ये गाया क्या, समझ नहीं आया।
हाँ।
जब उन चीज़ों को मैं अब मंच पे प्रस्तुत करती हूँ तो मेरी बहुत उस बात पे कोशिश रहती है कि वो शब्द स्पष्टता से जनता तक जाएं, क्योंकि जब तक वो उतरेंगे नहीं, जनता तक पहुंचेंगे नहीं, तो वो भाव भी नहीं आएगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो उसकी असली परंपरा वो वैसे ही गाई जाने वाली थी।
या।
लेकिन अब मुझे लगता है कि हमारे यहाँ जैसे कि अ, शादी का गाना है, विवाह, पारंपरिक ब्याह,
जी।
हटियाई से नूरा महंगा भयो बाबा, चुनरी भई अनमोल रे, इस नूरा के कारण बाबुल छाड़ो मैं देश तोहार रे। फिर माँ ने क्या दिया, भाई ने क्या दिया, पिता पे क्या गुजरी, उसी के चारों अंतर हैं।
क्या दर्द दर्द बिल्कुल।
अंत में है माई कहे बेटी निसी उठी आई हो, अरे बाप कहे छठे मास रे, भैया कहे बहिनी काजे काम में, अब भौजी पूछे क्या काम रे, भैया कहे बहिनी काजे काम में, भौजी पूछे क्या काम रे।
हाँ। हम्म। क्या बात है। हम्म। हम्म।
तो ये जब गीत सुनते गए, शब्दों के अर्थ गाढ़े होते चले गए, नया रास्ता दरवाजे खुलते चले गए।
समझ में आते चले गए। बिल्कुल।
और मैंने ये ज़रूर सोचा कि उसमें मुझे कभी भी कोई दुविधा नहीं थी कि जो गुरु परंपरा है शास्त्रीय संगीत की, वो रियाज, जी जी जी,
हम्म। हम्म। मैं उसी पे आ रही थी, मैं उसी पे आ रही थी। तो आपने तो फिर क्लासिकल भी सीखा और आपने गिरिजा देवी जी से भी तो आप, आप उसकी भी शागिर्द रही।
वो तो मैं पाँच से छः साल की, जी जी, मैंने शास्त्रीय संगीत के रियाज को मेरे ख्याल में मेरी उम्र से आप पाँच छः साल घटा लें तो अब चालीस साल से ऊपर का तो मेरा सिर्फ शास्त्रीय संगीत का रियाज है, क्योंकि पाँच छः बरस की थी सिर्फ क्लासिकल ही।
अच्छा। हम्म।
अभी मैं बच्चों को देखती हूँ जो पूछते हैं कि हम ये करना चाहते हैं, वो करना चाहते हैं, कैसे मौका है क्या, तो मैं मुस्कुराती हूँ, हंसती हूँ, तो कभी-कभी जवाब में यही कहती हूँ कि बेटा दस पंद्रह साल तो सिर्फ
हम्म। हम्म।
स्वांता सुखाय समर्पित होकर सिर्फ विद्या सीखो, फिर सोचना करना क्या है। जैसे हमने रास्ता ढूंढा तुमको भी मिल जाएगा। गज़ल गाओ, फिल्म गाओ, प्लेबैक गाओ, लेकिन अपने को पहले उस विद्या में पारंगत करो कि कम से कम सरगम, सुर और लय पक्की ऐसी हो कि लाखों की भीड़ में गाओ, एक लोकगीत भी गाओ तो अलग आवाज़ की खनक हो, वो, वो रियाज से आती है।
हम्म। बिल्कुल।
तो मैं शास्त्रीय संगीत की मैं शुजात हुसैन खान साहब से, रामपुर घराने के थे, उनसे सीखा। फिर राहत अली खान साहब से सीखा। फिर भातखंडे में आई लखनऊ, वहाँ से मैंने विशारद और निपुण यानी एड़ थेर किया। और फिर अप्पा जी से मुलाकात हुई, तब तक मेरी, मेरा विवाह हो चुका था। उनसे मेरी 99 से लेकर अब समझिए 17 साल, एग्जैक्टली 17 साल हो गए अप्पा से पूरी तरह से।
तो गुरु परंपरा में आपने सीखा, तो गुरुओं से कैसे क्या क्या मिला और गुरुओं की जो शिक्षा दीक्षा थी उसके कुछ अनुभव हमसे शेयर करिए।
वो तो ये सारी जवाब ऐसे हैं कि आधे घंटे के कार्यक्रम में मैं क्या बताऊं।
<laughs> नहीं हो सकते।
बस ये समझ लें कि अच्छी या शिक्षा या गुरु परंपरा से जो शिष्य बड़ा भाग्यशाली हो, जो शिष्य वही आज के ज़माने में 2016 की बात करें तो वो ही गुरु शिष्य परंपरा से सीख पा रहा है।
हम्म।
गाना तो सब सीख रहे हैं, लेकिन ऐसी गुरु जो अभी भी पारंपरिक विधि से सिखाएं, वैसे ही जोड़ें।
तो क्या कहते क्या कहते रहे आपके गुरुजन और क्या गुरु मंत्र दे दिया उन्होंने ऐसा जो कि कहते हैं ना कि दिल की गहराइयों में उतर गया और जिंदगी के साथ चल रहा है?
कई चीज़ें मुझे लगता है कि विद्या देते हुए जब आप बहुत समय साथ बिताते हैं, then it is no more only about music.
हम्म।
तब वो सिर्फ संगीत की शिक्षा की आज भैरवी की ठुमरी करा रहे हैं, एक झूला सीख ला, चलो एक चैती सिखा दे, यहाँ तक विद्या नहीं रहती।
हाँ।
फिर वो आप सीखते हैं गुरु क्या बोल रहा है, कैसे कर रहा है, कैसे इस उम्र में, हमारी गुरु अट्ठासी नवासी बरस की हैं, इस समय भी उनका यदि कार्यक्रम छः बजे है तो वो कैसे पाँच बजे उसके लिए तैयार होकर पंक्चुअलिटी से टू द पॉइंट पहले पहुंच जाती हैं, कैसे उस दिन सुबह भी रियाज करती हैं, इतने यु, मतलब युगों का रियाज है उनका, उसके बाद भी वो कैसे आज भी एक युवा की तरह से तैयारी करके पाँच बजे एक घंटे पहले, ये सब सीखने की चीज़ें हैं।
बिल्कुल।
कैसे कभी भी आजीवन मैंने उन्हें किसी कलाकार की आलोचना नहीं करते देखा, कैसे कभी किसी की कमी नहीं उनको ढूंढते देखा। यही तो शिष्य के लिए और भी चीज़ें सीखने की गढ़न यही है कि जब आप आ, क्यों कहते हैं गुरु शिष्य परंपरा और बाकी विद्या अलग है, क्योंकि जब आप गुरु शिष्य परंपरा से सीखते हैं तो गुरु का उठन बैठन, चिंतन, सोच समझ, बोलना, उसकी जीवन शैली सब सीखते हैं।
हम्म।
कैसे घर में कुछ नहीं है लेकिन कोई आ गया तो पाँच मिनट में कैसे दस लोग को खाना बनाकर खिलाना है, वो भी गुरु शिष्य परंपरा से वो भी सब सिखाती है।
जी मालिनी जी, एक छोटा सा ब्रेक लेंगे। ब्रेक पे जाने से पहले एक सावन का महीना है तो क्यों ना एक एक दो पंक्तियां।
जी। कैसे खेलन जैबू सावन माँ कजरिया, बदरिया घिरी आई ननदी, कैसे खेलन जैबू सावन माँ कजरिया, बदरिया घिरी आई ननदी, हम ता खेले जाए भौजी कजरिया, बदरिया चाहे बरसे भौजी, कैसे खेलन जैबू सावन माँ कजरिया, बदरिया घिरी आई ननदी।
ओहो, क्या बात है। और मुझे लग रहा है कि हमारे स्टूडियो में इस समय बदरिया घिर आई है क्योंकि Malini Awasthi हमारे साथ हैं। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं Tejasvini में और तुरंत हाजिर होते हैं। आप देखते रहिए, कहीं मत जाइए। हमारे साथ आज लोक गायिका Malini Awasthi हैं।
हर दिन बदलती खबरें, हर पल बनती नई सुर्खियां, खबरों की रफ्तार के साथ हर दोपहर दुनिया की ताजा तस्वीर। दोपहर समाचार रोजाना दो बजे सिर्फ DD News पर। सुर्खियों की भीड़ में अहम खबरें, असल मुद्दे जो डालते हैं आपकी जिंदगी पर असर। दिन भर की हर बड़ी खबर का बेबाक विश्लेषण, सच, सटीक, संपूर्ण। News नाइट सोमवार से शुक्रवार रात आठ से दस बजे सिर्फ DD News पर।
एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हमारे साथ जानी मानी लोक गायिका, जिन्हें हाल ही में पद्मश्री से नवाजा गया है, Malini Awasthi जी हमारे साथ हैं। मालिनी जी, आ, इतना लग रहा है कि स्टूडियो में जैसे बादल उतर आया है। ये जो रंग है, ये जो एक कहते हैं ना स्पंदन है जीवन का, ये कहाँ से आता है? इसकी एनर्जी कहाँ से आती है? ये आवाज़ की खनक कहाँ से आती है? और जाहिर है इसके लिए एक लंबा रियाज, एक लंबा अनुभव की जरूरत होती है, वो सब कैसे चलता है?
जीने से आता है, जैसे जिएंगे, जो जीवन शैली होगी वही आपके गाने बजाने में, बोलने में, हाव भाव सब में परिलक्षित होगी, जो सोच है, जो समझ है।
हाँ। हम्म।
आ, लोकगीत की तो पहली शर्त ही यही है कि आपका जन से जुड़ाव हो। वो जिस झांकी को गाना व्यक्त कर रहा है वो झांकी आपने देखी हो, आंखों से देखी हो, उसको जिया हो, तब वो लोगों तक पहुंचेगी।
हम्म।
आपके शब्द कलेजे पे तभी उतर पाएंगे जब आप जो भी गा रहे हैं उसका अक्स आपके शब्दों में उतर करके आए। आमतौर पे होता क्या है कि शौकिया लोकगीत बहुत लोग गाते हैं, लेकिन लोकगीत में उस पीर को लाना, एक बहन की भाई के लिए तड़प जिसको सावन में जाने को नहीं मिला, उससे बिल्कुल उलट है एक ऐसी सुहागन की व्याकुलता कि उसको उल्टा है।
हम्म। बिल्कुल।
आ, सावन में भाई लिवाने आया है, वो जाना नहीं चाहती, नंद से कह रही है अरे चाहे भैया रूठे चाहे जाए, है।
अच्छा।
प्रसन्नता झलक रही है।
अच्छा।
चाहे भैया रूठे चाहे जाए, सवनवा में नाही जइबे ननदे।
हाँ, हाँ। <laughs>
चाहे भैया रूठे चाहे जाए, सावनवा में नाही जइबे ननदे।
How sweet.
और उससे बिल्कुल अलग है, अम्मा मेरे बाबा को भेजो री, अम्मा मेरे बाबा को भेजो री, के सावन आया, के सावन आया रे, अम्मा मेरे भैया को भेजो री, अम्मा मेरे भैया को भेजो री हो।
हम्म। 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 आहा! इसमें जो पीर झलक रही है, बिल्कुल।
ये एक माँ की भी मजबूरी, वो जो आगे कहती है कि बेटी तेरा बाबा तो बूढ़ा है, भैया तो अभी बाला, मैं कैसे भेजूं, उसकी मजबूरी।
हम्म, बिल्कुल। कैसे भेजो?
लेकिन एक वो भी नायिका है जो सावन में मायके नहीं आ पा रही, और एक वो है जो कि सब कुछ है, भाई आए तो वो कहती है अरे सोने की थरिया माँ जो न परोस्यो, चाहे भैया जी में चाहे जाए, सावनवा में नाही जइबे ननदी, चाहे भैया रूठे चाहे जाए, सावनवा में नाही जइबे ननदी।
जाना नहीं चाहती है। हाँ। हम्म। अच्छा। अरे वाह! जी। क्या बात है। अच्छा मालिनी जी, आपने तो बॉलीवुड में भी गाने गाए हैं, तो बॉलीवुड का एक्सपीरियंस कैसा रहा?
हाँ, जी जी,
वहाँ का कैसा मिजाज है?
रोचक है।
हाँ?
बॉलीवुड का बॉलीवुड जैसा ही मिजाज है, बड़ा इंस्टेंट मिजाज है, and they are very very clear कि उन्हें क्या चाहिए, क्योंकि उनकी सारी जो डिमांड है वो सिचुएशन ड्रिवन होती है।
हम्म। हम्म। हाँ।
एक फिल्म है उसमें हीरोइन गई, हीरोइन, अ, मैं, मैंने एक फिल्म में जिसमें गाना गाया तो मुझे सिर्फ इतना रेफरेंस आया, प्रीतम साहब का मेरे को पास, पास फ़ोन आया।
हाँ।
प्रीतम साहब से मेरी मुलाकात थी, जुनून में एक शो कर रही थी आज से 9 साल 8 साल पहले, और उस शो के बीच में उन्होंने मुझे कॉल किया और मुझसे मुलाकात की कि क्या ग्रेन्स हैं आपकी वॉइस में, इसको मैं यूज़ कभी करना चाहूँगा।
हम्म। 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 हम्म।
एक बार उन्होंने एक फिल्म आई थी एक्शन रिप्ले, ऐश्वर्या और उनकी, उसके लिए गाने के लिए बुलाया।
अच्छा।
बॉम्बे में इस तरह से होता है कि अभी ही अभी आ जाइए, अच्छा अभी नहीं आ सकते तो सुबह फ्लाइट पकड़ ली, रात तक आ जाएं।
हाँ। हम्म।
मैं कहीं सुदूर पटना में कहीं प्रोग्राम कर रही थी, I could not.
बिल्कुल।
और फिर वहाँ पर मैंने कहा ना कि वो इंस्टेंट वाला, फिर उन्होंने याद रखा, मुझे फ़ोन किया कि एक, अ, गाना है और वो गाना आप ठुमरी के अंदाज में गा दीजिएगा, but it is sort of item films में उस तरह से यूज़ किया जाएगा।
हम्म। अच्छा, कौन सा था, कौन सा था?
मैं बता रही हूँ, पहले लोकेशन और उसकी सिचुएशन सुने।
हाँ। हाँ।
तो मैंने कहा ओके, मैं आ गई बॉम्बे, और उन्होंने कहा कि आप ट्रैक सुन ले।
हम्म। अच्छा।
आमतौर पे ये दिक्कत होती है हर वॉइस टेक्सचर की, हर वॉइस क्वालिटी का एक स्केल और टेंपो होता है, लेकिन वहाँ तो ट्रैक इंस्टेंट बने होते हैं किसी दूसरे सिंगर के हिसाब से, वो भी किसी और में बहुत बढ़िया कलाकार जिन्होंने गाया हुआ था।
हम्म। हाँ। हम्म। अच्छा।
तो मुझसे कहा गया आप इसको गाएं, तो मैंने कहा कि प्लेबैक की डिमांड अलग है, you know how playback voices are, अलग ढंग से।
hmm. बिल्कुल।
फोक में तो आपको फुल 24 कैरेट अंदर का जो है देना है सारा।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने कहा नहीं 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 यही चाहिए।
अच्छा।
और उसका कारण मैं बता दूं, कारण ये है कि जो हीरो की जो मदद कर रही मॉल, तो ये पाकिस्तान की सिचुएशन है और वो वहाँ पे गा रही है और सारे आसपास दुश्मन है सब है, तो हमको उसमें जो खनक की जो वॉइस क्वालिटी है वही चाहिए, तो इसलिए आप सुनाएं।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
गाना था, वो गाना बड़ा मशहूर हुआ, बड़ा हिट हुआ।
हाँ। अच्छा।
फेंके नजर से सिके उसने,
हम्म।
बिछ गई हूँ मैं, उसने छू लिया तो हाय लगे के नहीं हूँ मैं।
हम्म।
यूं तो प्रेमी पचहत्तर हमारे, ले जा तू कर सतहत्तर इशारे, दिल मेरा मुफ्त का, खाम खाए तरसते बेचारे, ले जा तू कर सतहत्तर इशारे, दिल मेरा मुफ्त का।
आहा! <laughs> हम्म। हम्म।
तो ये गाया था जो बड़ा कामयाब हुआ।
वाह! बिल्कुल ही अलग खनक और एक अलग अंदाज।
अलग अलग चीज़। जी जी
जी। अच्छा, आपने तो अ, सूफ़ी गायकी भी की है और गज़ल भी आप, तो उसमें कितना मतलब आपको काफ़ी डिफरेंस है फ़ोक से गज़ल और सूफ़ी गायकी में?
जी जी। मैं क्या बात की जवाब दूं इसका, सिवाय इसके कि मेरे जैसे उस्ताद रहते हैं आपको वैसी तबीयत में ढाल देते हैं।
हुँ। अच्छा।
मेरी जो बुनियादी तालीम हुई है ऐसे उस्तादों से हुई जिनके मैं कितना भी चरण वंदन करूं, शुजात हुसैन खान साहब और राहत अली खान साहब ख़ास तौर पे बड़े मशहूर दलेर मेहंदी मेरे गुरु भाई हैं, हम लोगों ने साथ ही गोरखपुर में सीखा है उनसे।
हुँ। हुँ। हुँ।
और वो तो इतिहास दुनिया जान ही नहीं सकी वो किस लेवल के आर्टिस्ट थे। हर फन मौला थे गज़ल में और सूफ़ी तबीयत के थे। तो बड़े सारे उन्होंने गज़लें, सूफियाना कलाम, दादरे सिखाए और उनको उनकी वजह से ही मेरे पास गज़लों का शायरी का एक दीवान खुल गया।
हुँ। हुँ।
एक से एक बड़ी बहुत छोटी उम्र में मैंने शायरों को, उर्दू को पढ़ना समझना शुरू किया। बाद में मुज़फ़्फ़र अली साहब से मुलाकात हुई, उन्होंने देखा तो उन्होंने कहा लड़कियों का तो ऐसा तलफ़्फ़ुज़ नहीं होता जितना अच्छा आपका है।
हुँ।
और फिर उर्दू छोड़ी, उन्होंने फ़ारसी में मुझसे कलाम गवाए हैं।
अच्छा।
तो मैंने रूमी साहब को और अमीर हज़रत अमीर खुसरो साहब को, बेदम शाह वारसी साहब को, तो पिछले मेरे ख्याल में अब तो आठ साल हो गए, तो जहान खुसरो उनका जहाँ भी, यहाँ भी लंदन में, श्रीनगर में, लखनऊ में, दिल्ली में भी जो सालाना होता है, हर जलसे में उनके साथ।
एक बानगी हो जाए उसकी भी, एक लाइन।
जी जी। <clears throat> मैं आपको सुनाती हूँ एक सूफियाना ही सुनेंगी, है ना?
हम्म, जी बिल्कुल।
तेरी सरकार है आली मेरे हजरत मेरे वाली, तेरी सरकार है आली मेरे हजरत मेरे वाली, वाली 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 वाली, तेरी सरकार है। हाँ बला के चश्मे तर पे मैं नकश में जा, पिए जामश के पामाली मेरे हजरत मेरे वाली, पिए जामश के पामाली मेरे हजरत मेरे वाली, तेरी सरकार है, तेरी सरकार, तेरी सरकार, तेरी सरकार, तेरी सरकार आली मेरे हजरत मेरे वाली।
क्या बात, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अ, मालिनी जी, आपने कंटेम्प्रेरी काफ़ी कुछ टच दिया है, हमें मालूम है गर्ल चाइल्ड के लिए, सफाई के लिए आपने शायद सोहर, अ, गर्ल चाइल्ड के लिए गाया और सफाई के लिए भी, तो ये जो, अ, चीज़ें हैं इनको कैसे आप एक्सपेरिमेंट कर रही हैं?
जी। हम्म। जी। जी। देखिए, लोकगीत मुझे मालूम है कि लोकगीत माने आम जन से जुड़ी कोई भी चीज़ वही लोकगीत है।
हम्म।
जो आम जन जिसमें जुड़ाव महसूस करे, जो जन की भावना थी वही लोक में गीत के रूप में लोकगीत बन गया।
हम्म।
तो मुझे हमेशा लगता है कि नए ज़माने की अच्छी चीज़ें सीखें और पुराने ज़माने की अच्छी चीज़ों को लेके आगे बढ़ना।
हम्म।
परंपरा इसी को कहते हैं कि पर और परंपरा, आगे को लेके और पीछे को साथ लेके ही परंपरा बनती है।
हम्म।
लेकिन जो बुरी परंपरा है वो छोड़नी भी चाहिए।
बिल्कुल।
तो बहुत ढूंढने के बाद भी बेटी के जन्म का कोई सुहर नहीं मिलता।
हाँ।
हमेशा मनौती यही मान गई कि पुत्र का जन्म हो, लड़की भी जन्म हो तो भी राम और कृष्ण का ही सोहर गाया जाता था।
हम्म।
तो मैंने कहा कि ये चीज़ें हम लोग को भी उसी लोक गीत में ये कड़ी भी जुड़े, इसलिए मैंने उसमें लोग अपना नाम डाल देते, मैंने नाम वाम नहीं डाला है। और मैं जब भी मंच से भी गाती हूँ तो मैं सबसे कहती हूँ भैया रिकॉर्ड करो और गाओ और फख्र महसूस करो, क्योंकि लोकगीत की दुनिया ऐसी है जहाँ पे कॉपीराइट का कोई चक्कर नहीं है, जहाँ पर स्वार्थी होकर लोगों ने नहीं लिखा, गीत लिखा समाज के लिए, समाज को ही समर्पित कर दिया।
हाँ। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो ये गीत भी उन सब प्राउड मदर्स के लिए है जिनकी बेटियां हैं और वो फख्र करती हैं कि बेटी है तो शगुन राम का नहीं जानकी का गा करके, क्योंकि यदि सीता जैसी तेजस्वी, आपके प्रोग्राम का नाम है Tejasvini, सीता जैसी Tejasvini, आज हम बात करते हैं विमेन लिबरेशन की, Sita was so liberated way back then.
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
उस जमाने में जानकी को ये मालूम था कि नहीं, महल का सुख छोड़ के पति को जब वर्ण किया तो पति के साथ दुख भी उठाने तो बन जाऊंगी।
तो क्या था वो?
और, और, और जब पति ने कहीं ना कहीं पे अग्नि परीक्षा ली तो अपना स्वाभिमान को उन्होंने तरजीह दी।
हाँ। हाँ। बिल्कुल।
तो ये तो त्रेता युग में उन्होंने दिखा दिया कि Tejasvini कौन है। तो मैं इसलिए उनका मैंने सोहर इसी तरह से रचा कि अरे मिथिला मगन भैया सिया को जन्म भयो, सुनैना की हरस अपार सिया को जन्म भयो। अरे मिथिला मगन भई आज सिया को जन्म भयो। मुदित जनक मुहर लुटावे, मुदित जनक मुहर लुटावे, बाटर गैया हजार सिया को जन्म भयो। सुनैना की हरस अपार सिया को जन्म भयो।
बहुत खूब मालिनी जी, और हम उम्मीद करते हैं और हमारी शुभकामनाएं आपके लिए यही हैं कि आप अपने गीत संगीत और इस लोकगीतों के इस अनुपम भंडार को इसी प्रकार से परंपराओं से जोड़ते हुए आगे बढ़ाती रहेंगी।
जी।
हमारी शुभकामनाएं हमेशा आपके साथ रहेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद Tejasvini में आने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आशीर्वाद देते रहें।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थी Malini Awasthi हमारे साथ। अगले हफ्ते एक नई शख्सियत, एक नई Tejasvini से आपकी मुलाकात कराएंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।